Hello students, today we are going to discuss about in skin infection and infestation. Start करने से पहले मैं आपको बता दूं, हम जितने भी टॉपिक आपके इमरजेंसी टाइम में अभी हम प्रिपेयर करा रहे हैं ये सब एग्जाम व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और एग्ज़ाम में कई बार पूछे भी गए हैं, तो आप लोग वीडियोस को ध्यान से देखें और कोई भी डाउट है तो आप अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। Skin infection बहुत तरह के होते हैं, बट हम वो पढ़ेंगे जो एग्ज़ाम में इम्पॉर्टेंट हैं और एग्ज़ाम में मोस्ट फ्रिक्वेंटली पूछे गए हैं। फर्स्ट है fungal infection of skin. Fungal infection of skin में सबसे पहले आता है टीनिया कॉर्पोरिस। डेफिनेशन देखो, fungal infection involving trunk और एक्सट्रीमिटीज। ऐसा fungal infection जो फंगस से होता है और वो किसको इन्वॉल्व करता है, ट्रंक और एक्सट्रीमिटीज, यानी कि गला और हमारे हाथ पैरों को। कॉजेज़ क्या हो सकते हैं इसके? कुछ फंगस हैं जैसे dermatophytes, usually within the genera of Epidermophyton and Microsporum and Trichophyton. तो ये जो फंगस होते हैं जैसे डर्मेटोफाइट्स, माइक्रोस्पोरम और ट्राइकोफाइटोन, तो इनकी वजह से होता है ये टीनिया कॉर्पोरिस। इसका अपीयरेंस कैसा दिखेगा? Plaque with erythema and scale, central clearing, ठीक है, ऐसा फॉर्मेशन होगा कि उसमें एरिथमा होगा, ब्लीडिंग भी आपको देखने को मिलेगी और प्लेक्यू फॉर्मेशन होगा, मतलब उसमें डिपोजिशन भी होगा सब्सटेंसेस का। डायग्नोस करने के लिए हमें स्किन स्क्रैपिंग लेनी पड़ेगी, स्किन से कुछ पार्ट स्क्रैप करके लेना पड़ेगा और उसमें हमें अगर माइक्रोस्कोप में रखेंगे तो हमें एक हाइप तरह का देखने को मिलेगा। बात करें ट्रीटमेंट की तो topical antifungal medicine use करते हैं मोस्ट कॉमन, जैसे केटोकोनाजोल, जिसे हम निजोरल नाम से भी जानते हैं, और ये सफिशिएंट होती है। ओरल एंटीफंगल भी दे सकते हैं अगर बहुत ज़्यादा सीवियर केसेस होते हैं तो। देखो ऐसे कुछ होता है आपका ये फंगस infection. नेक्स्ट है yeast infections. Yeast भी बहुत तरह के इन्फेक्शन कॉज करते हैं, तो yeast can also infect skin. Candida albicans most pathogenic है for skin if it gain foothold, ठीक है। Some of the normally strepho saprophytic species of Candida can also cause infection if overgrowth occur because of erosion, occlusion and other factors that promote yeast growth. अगर किसी भी तरह का स्किन में इरोजन हो रहा है, अकल्जन हो रहा है, मतलब स्किन फट रही है, कट रही है, तो उसकी वजह से यीस्ट को और ज़्यादा चांस मिलता है ग्रोथ करने के लिए। तो इस तरह के जो कैंडिडा अल्बिकन्स होते हैं ये ज़्यादातर इन्फेक्शन कॉज करते हैं। पहला है पिट्रियासिस वेरिसिकॉलर। डेफिनेशन देखो इसकी, पिट्रियासिस वेरिसिकॉलर या tinea versicolor superficial fungal infection है, ये एक तरह का सुपरफिशियल fungal infection भी है, ठीक है। Etiology क्या है? Yeast Malassezia furfur most common occur in moist warm climate. अगर कोई पर्सन है जो मॉइस्ट है या वार्म क्लाइमेट में है, न ज़्यादा ठंडा है न ज़्यादा गर्म है, नमी वाले एरिया में अगर कुछ है पर्स हमारा बॉडी सरफेस एरिया, तो वहाँ पे ये यीस्ट ग्रो करता है और इन्फेक्शन कॉज करता है। इसका नाम क्या है? मलेजिया फुरफुर।
अपीयरेंस कैसा दिखेगा? हाइपोपिगमेंटेशन, यानी कि आपको पता है आपकी स्किन के कलर देने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? पिगमेंट। पिगमेंट जिसके में ज़्यादा होते हैं उसकी स्किन डार्क दिखती है, जिसके स्किन में पिगमेंट कम होती है उसकी स्किन सफ़ेद दिखती है। तो यहाँ पे दो कंडीशंस हो सकती हैं यीस्ट इन्फेक्शन होने की वजह से पर्टिकुलर एरिया पे हाइपोपिगमेंटेशन हो सकती है, यानी कि पिगमेंट कम है तो वाइट कलर स्किन दिख सकती है, या हाइपर पिगमेंटेशन, पिगमेंटेशन ज़्यादा हो रहा है तो डार्क कलर स्किन भी दिख सकती है, ठीक है। इसे हम अगर अदर नाम से जाने तो साल्मन कलर्ड मक्यूल्स देखने को मिलेंगे एंड पैचेस विद स्केल। तो यहाँ पे मैक्यूल्स मैंने उस दिन क्लास में आपको बताया था मैक्यूल्स क्या होते हैं, उस तरह के मैक्यूल्स दिखेंगे और पैचेस भी देखने को मिलेंगे। Most often found in upper back, सबसे ज़्यादा अपर बैक में देखने को मिलेंगे और अपर चेस्ट में देखने को मिलेंगे, ठीक है। ओकेजनली प्यूराइटिक होते हैं, बहुत ही आ, कई चांसेस में देखा जाता है कि ये खुजली करते हैं, अदरवाइज इनमें कोई सिम्टम्स नहीं होते हैं। इसको डायग्नोस करना हो तो हम इसमें भी स्क्रैपिंग करेंगे, स्किन से कुछ पार्ट स्क्रैप करके लेंगे, उसके बाद उसे एग्जामिन करेंगे तो एग्जामिन में हमें क्या अपीयरेंस दिखेगी, short hyphae and round yeast form दिखने को मिलेंगे, ठीक है। उनके शॉर्ट हाइप दिखने के और राउंड राउंड कलर के आपको ईस्ट के फॉर्म्स देखने को मिलेंगे। Diagnosis अंडर माइक्रोस्कोप अगर देखोगे। ट्रीटमेंट के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 2.5% सेलेनियम सल्फेडाइन लोशन हम दे सकते हैं या शैम्पू यूज कर सकते हैं कंटेनिंग जिंक पायरिथॉन थियोन, ठीक है। ये अप्लाइड कर सकते हैं 5 to 10 minutes prior to showering every day for 2 weeks. तो जो भी पर्सन है उसको बोलेंगे कि शैम्पू जिसमें जिंक पैरिथियोन है उसको आप पाँच, पाँच से दस मिनट पहले लगा लो नहाने से पहले दो वीक तक, तो वो यूज करना है। या फिर आप सीधा इट्राकोनाजोल आप यूज कर सकते हो, 200 से 400 एम जी ओरली वंस दे सकते हो ट्वाइस अ मंथ, ठीक है। और ये प्रोफाइलेक्टिकली रहेगा, यानी कि इन्फेक्शन होने से पहले हम देंगे। नेक्स्ट है इंटरट्राइगो। इंटरट्राइगो क्या है, ये भी तरह का इन्फेक्शन है यीस्ट का। तो इसकी डेफिनेशन देखो, इरिटेशन ऑफ इंटरट्रिजीनियस एरियाज, जो हमारी बॉडी के इंटरट्रिजीनियस एरियाज हैं, ठीक है, जैसे कि आपकी फिंगर्स के बीच की जगह जो है, या फिर आपके टोज़ के बीच की जगह है, बटक्स हैं, अंडर ब्रेस्ट है, ग्रोइन एरियाज हैं, तो यहाँ पे ये इन्फेक्शन ज़्यादा कॉज करता है। इसके कॉजेज हैं yeast like to grow in moist. सबसे पहली बात अभी मैंने आपको बताया, न ज़्यादा ठंडी न गर्म, नमी वाली जगह में ये ज़्यादातर ग्रो करते हैं, ठीक है। Specially when the skin is chapped और मैक्रेटेड फॉर एनी रीज़न, किसी भी तरह रीजन से स्किन चिपकी हुई है बहुत लॉन्ग टाइम तक और मॉइस्ट एरिया तक है तो वहाँ पे हो सकता है, ठीक है। Intertrigo can also be cause by bacterial infection, ये Bacterial infection से भी होगा, ठीक है।
Specially if between the fingers and toes, सबसे ज़्यादा फिंगर और टोज में Bacterial infection की हो सकता है। और कौन सा बैक्टीरिया होगा? कॉर्नी बैक्टीरियम मोस्ट ऑफन कॉज करता है, तो ये याद रखना, कॉर्नी बैक्टीरियम इंपॉर्टेंट है। अपीयरेंस कैसी दिखेगी? एरिथमेटस प्लेक्यूफॉर्म दिखेंगे, ठीक है, ब्लीडिंग टाइप के आपको प्लेक्यूफॉर्म दिखेंगे, पैचेस दिखेंगे इंटरजीनियस एरियाज में। अगर Diagnosis करना है तो आपको इसके क्लिनिकल अपीयरेंस, यानी कि पेशेंट में जहां ये infection हो रहा है उसको देखकर आप सिम्टम से पता करोगे कि ये क्या प्रॉब्लम है। तो सिम्टम में आप जब पेशेंट को देखोगे, पेशेंट के फिंगर्स के बीच में या टोज में, अंडर ब्रेस्ट, बटक्स, तो ये आपको देखने को मिलेगा इस तरह से infection. ट्रीटमेंट क्या दोगे? एंटी fungal क्रीम यूज कर सकते हैं, topical ketoconazole and mild corticosteroids भी दे सकते हैं पेशेंट को इन्फ्लामेशन को रिड्यूस करने के लिए अगर इरिटेशन ज़्यादा होती है पेशेंट को। और Bacterial infection है तो पेशेंट को एरिथ्रोमाइसिन भी हम दे सकते हैं, ऑइंटमेंट दे सकते हैं 2%, ठीक है, ओरली नहीं देंगे, ऑइंटमेंट देंगे उस जगह लगाने को एंटीबायोटिक। तो इस तरह से आपको दिखेगा ये वाला yeast infection. नेक्स्ट है एंगुलर चिलियाटिस। एंगुलर चिलियाटिस क्या है? Inflammation of commissures of lips. जब माउथ का साइड्स होता है उस पर आपको इन्फ्लेमेशन देखने को मिलेगी, ठीक है। Etiology क्या है? Irritation of skin fold can occur from drooling और लिप लिकिंग। बहुत ज़्यादा किसी को सलाइवा माउथ के साइड से निकलता है उसे ड्रूलिंग बोलते हैं, और लिप लिकिंग बहुत ज़्यादा है तो उसमें आ, क्या कहते हैं, बार बार बच्चों को आदत होती है कि वो अपने टंग को लेके आते रहते हैं और लिप्स को लिकिंग करते रहते हैं, तो उनमें ज़्यादातर ये कॉज हो सकता है, ठीक है। कौन कॉज करेगा? कैंडिडा सुपर infection can occur, उसकी वजह से हो जाएगा यीस्ट से। तो अपीयरेंस क्या दिखेगी? क्रैक्स हो सकते हैं लिप्स पे, फिशर फॉर्म हो सकते हैं, एरिथमा हो सकता है, कहाँ पे? Angle of lips, commissures of lips पे। Diagnosis कैसे करोगे? क्लिनिकल अपीयरेंस देख लो, पेशेंट को एग्जामिन कर लो, फिजिकल एग्जामिनेशन, आप उसकी अपीयरेंस देख लोगे, उसके अकॉर्डिंग क्लियर कर दोगे कि एंगुलर चिलियाटिस है। ट्रीटमेंट क्या है? वही अपनी बेस्ट क्रीम केटाकोनाजोल आप दे दो अफेक्टेड एरिया में पेशेंट को लगाने को। कुछ इस तरह से आपको दिखेगा एंगुलर चिलियाटिस, राइट। नेक्स्ट है Bacterial infections of skin. Bacterial infection में सबसे पहले और मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है इम्पैटिगो। इसे हमेशा याद रख लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। तो ये एक skin infection है caused by Staphylococcus and Streptococcus organism. जो मोस्ट कॉमन बैक्टीरिया हैं स्टेफाइलोकोकस ओरिजिन के या स्ट्रेप्टोकोकस, ये कॉज करते हैं इम्पैटिगो। इम्पैटिगो में कॉजेस आप पता ही चल गया आपको कि स्टेफाइलोकोकस ऑरियस या स्टेफाइलोकोकस पायोजेंस हैं जो ही ये कॉज करते हैं, ठीक है।
क्या करेक्टरिस्टिक्स होंगे इसमें? करेक्टराइज बाय वेसिकल्स, वेसिकल्स बनेंगे, ठीक है, बुले बनेगा और can result from certain of strain Staphylococcus aureus. तो आपको इतना याद रखना है इसमें से कि आपको वेसिकल्स फॉर्म होंगे। वेसिकल्स मतलब फ्लूइड फिल्ड सैक्स फॉर्म हो जाएंगे, उसमें फ्लूइड भरा होगा, ठीक है। अब आप देखो अपीयरेंस में प्लैक्यू फॉर्मेशन होगी, इरोजन्स होंगे, यूजली विद येलोइश क्रस्ट। ऐसी जगह पे आपको येलो टाइप की क्रस्ट भी देखने को मिलेगी, पपड़ी सी जमेगी, और बुला फॉर्म्स भी होगा। बुलस फॉर्म मैंने आपको बताया था लास्ट क्लास में, वो भी फॉर्म होगा। Diagnosis अगर करना है तो infection सुपरफिशियल स्किन का है तो हम अब क्लिनिकल अपीयरेंस यानी फिजिकल एग्जामिनेशन से पता लगा सकते हैं इम्पैटिगो का, और या फिर हिस्टोपैथोलॉजिकल एग्जामिनेशन भी करेंगे वेसिकोपेस्चूल्स का, यानी कि जो वेसिकोपेस्चूल है पेशेंट में जो बने हुए हैं वेसिकल्स जिनमें फ्लूइड भरा हुआ उसका सैंपल सेंड कर सकते हैं ये डिटेक्ट करने के लिए कि कौन सा बैक्टीरिया कॉज कर रहा है। ट्रीटमेंट में हम इम्पैटिगो में एंटीबायोटिक्स दे सकते हैं पेशेंट को, जैसे कि oral dicloxacillin, sorry oral dicloxacillin 500 mg देंगे पेशेंट को, एरिथ्रोमाइसिन दे सकते हैं 500 mg, या फिर आप फास्ट जनरेशन सिफेलोस्पोरिन दे सकते हो। सिफेलोस्पोरिन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। सिफेलोस्पोरिन आप इम्पैटिगो में दे सकते हो, जैसे सिफेलैक्सिन नाम से आती है, ठीक है। तो ये क्यों इसको आप दे सकते हो। अगर छोटे मोटे लीजन्स हैं तो आप टॉपिकल मुप्रिसिन, ये एंटीबायोटिक ऑइंटमेंट है, ये दे सकते हो पेशेंट को। ध्यान रहे some strains of Staphylococcus pyogenes that cause impetigo can cause post staphylococcus glomerulonephritis, यानी कि ये ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस भी कॉज कर सकता है एक टाइप का, जो कि आपकी किडनी डिजीज है। तो ध्यान रखना है, इम्पैटिगो अगर किसी का होता है तो अर्लियर ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कुछ इस तरह से आपको दिखेगा इम्पैटिगो। नेक्स्ट है furuncles, boils and carbuncles. Carbuncles definition देखो, फ्रुंकल्स की डेफिनेशन क्या है? Deep inflammation and infection of hair follicles. जो हेयर फॉलिकल्स हैं उनकी डीप इन्फ्लामेशन होगी, infection होगी, ठीक है, और एक एक फॉलिकल्स के साथ इंडिविजुअल लेजन्स आपको देखने को मिलेंगे। कार्बंकल्स क्या हैं? Coalescing of infection from several adjacent follicles, severe follicular office, मतलब बहुत सारे हेयर पार्टिकल्स के एक साथ infection समझ लो, वो क्या है? कार्बंकल्स हैं। Etiology क्या है? स्पेशली स्टेफाइलोकोकाई नाम का बैक्टीरिया है जो प्रॉब्लम करता है। फ्रंकल्स में क्या होंगे? नोड्यूल फॉर्म होंगे, nodule with pustular formation, pus भी फॉर्म होगी यहाँ पे पेशेंट में और इन्फ्लेमेशन होगी।
Most commonly in legs, faces, groin. तो लेग और फेस और ग्रोइन एरियाज के जो हेयर्स हैं वहाँ पे ये प्रॉब्लम होगी, पस फॉर्म होगा नोड्यूल्स में और इन्फ्लेमेशन भी होगी। कार्बंकल्स में क्या होगा, लार्जर देन फंकल, ये फंकल से ज़्यादा बड़े नोड्यूल्स बनेंगे और लार्ज पस्चूल कंपोनेंट होगा, ज़्यादा पस फॉर्मेशन होगी इसके अंदर। और ये कहाँ होते हैं, मोस्टली पोस्टीरियर नेक, नेक के पीछे साइड में या बटक रीजन में पाए जाते हैं। Diagnosis कल्चर करा सकते हो आप, पर्टिकुलर एरिया का सैंपल लेके उसे सेंड कर सकते हो कल्चर के लिए और बैक्टीरिया आइडेंटिफाई कर सकते हैं। माइक्रोबायोलॉजी में पढ़ा होगा आपने कल्चर के लिए, ठीक है। ट्रीटमेंट में हम इंसीजन दे सकते हैं पेशेंट को, ड्रेनेज कर सकते हैं, ओरल एंटीबायोटिक दे सकते हैं, यानी कि इंसीजन करके उस पर्टिकुलर पस्चूल को या नोड्यूल को हम रिमूव कर सकते हैं या उसमें जो फ्लूइड भरा है उसको ड्रेन कर सकते हैं और पेशेंट को ओरल एंटीबायोटिक भी दे सकते हैं। कैंक्रॉइड, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम व्यू से, इसको अच्छे से समझना। कैंक्रॉइड, कैंक्रॉइड क्या है, एक तरह का एसटीडी है, sexually transmitted disease caused by contact with infected partner. जो ऑलरेडी अफेक्टेड है कैंक्रॉइड से, उससे अगर फिजिकल कॉन्टैक्ट होते हैं किसी पर्सन के तो ये एसटीडीज होती है। Etiology क्या है इसका, हीमोफिलस ड्यूक्रियाई, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है हीमोफिलस ड्यूक्रियाई, तो याद रखना। अपीयरेंस कैसी दिखेगी, वेरी पेनफुल एरोजन, पेशेंट को पेनफुल एरोजन्स होंगे, अल्सर फॉर्मेशन हो जाएगी on the penis and genital areas, usually with a grey base. तो ग्रे कलर के ऐसे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाएंगे पेशेंट में कैंक्रॉइड में, और अल्सर फॉर्मेशन हो सकती है। मेनली ये मेल को अफेक्ट करता है। तो Diagnosis अगर करेंगे तो हम स्क्रैपिंग कर सकते हैं, सॉरी हम्म, स्क्रैपिंग कर सकते हैं अल्सर एरिया की ग्राम स्टेनिंग के लिए, और माइक्रोस्कोप में हम एग्जामिन कर सकते हैं। तो हमें क्या मिलेगा, ग्राम नेगेटिव कोकोबैसिलाई मिल सकता है, ठीक है, या फिर हम इसे स्कूल्स ऑफ फिश भी बोलते हैं। कल्चर अगर करेंगे तो कल्चर करेंगे पॉसिबल है, लेकिन डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि टू टू फोर आवर में ये स्वैब डाई हो जाता है, यानी ये बैक्टीरिया इनएक्टिवेट हो जाता है, तो कल्चर आप करना बहुत पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए हमें स्वैब को बहुत ही क्विकली लेबोरेटरी तक भेजना है अगर कल्चर कराना है जो हमने सैंपल लिया है। ट्रीटमेंट में वही आपका एंटीबायोटिक एरिथ्रोमाइसिन आपको 500 हंड्रेड एम जी दे देना है टू वीक्स के लिए, राइट, पर ओरल। आप बात करते हैं Viral infections की, वायरस से होने वाले इन्फेक्शंस स्किन के। सबसे पहले आते हैं वार्ट्स, बहुत इंपॉर्टेंट है। वार्ट्स की डेफिनेशन देखो, wide variety of slow growing epithelial lesions caused by papilloma virus. ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, पैपिलोमा वायरस। वार्ट्स कौन कॉज करता है, papilloma virus. Papilloma virus epithelial lesions, epithelial जो स्किन की लेयर है उसमें infection कॉज करेगा। तो कॉमन वार्ट्स कहाँ कहाँ हो सकते हैं, देखो लाइन में देखो, include common warts hands, feet, other cutaneous surfaces, ठीक है। फ्लैट वार्ट्स कहाँ से हो सकते हैं, फेस और लेग्स पे। वार्ट्स की भी अलग अलग कैटेगरी है, तो वो समझना है हमको कि कॉमन वार्ट्स कहाँ होंगे, hand, feets and cutaneous surfaces पे। फ्लैट वार्ट्स कहाँ होंगे, फेस एंड लेग्स पर।
एनोजेनाइटल कहाँ पे होंगे? वार्ड्स या सर्वाइकल वार्ड्स होंगे, ठीक है। लैरिंजियल वार्ड्स लैरिंग्स में होंगे, पेरिनियल वार्ड्स पेरिनियल एरिया में हो जाएंगे, ठीक है। तो इनकी वजह से या लार्ज कर्लीफायर लाइक मासेस भी बन जाते हैं, ठीक है। तो Etiology क्या होगी? Etiology मैंने अब आपको बता दिया, infection with. So Etiology अगर देखो तो क्यों क्या मिलेगा? Infection with HPV, human papilloma virus. Different kind of warts हो सकते हैं different kind of human papilloma virus की वजह से, जैसे warts on hands, feets, faces, ठीक है, या फिर अलग अलग ह्यूमन पेपिलोमा वायरस के टाइप्स हैं one, four, ten, twenty eight, twenty nine, thirty seven, forty one, forty eight, sixty, sixty three, sixty five. तो इन सब की वजह से डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के वार्ड्स हो सकते हैं, जैसे एनोजेनाइटल, ठीक है, एनल एरिया में, सर्वाइकल रीजन में हो सकते हैं, फेरेंजियल रीजन में वार्ड्स बन सकते हैं because of these type of human papilloma virus, ठीक है। सो मोस्टली अगर जो देखा जाए इंसिडेंस वार्ड्स का, वो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट में देखने को मिलता है। ऐसे पेशेंट जिनकी इम्यूनिटी बहुत पुअर है, वो ज़्यादा इम्यूनिटी स्ट्रांग नहीं है उनकी, उनमें ये ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। अपीयरेंस अगर देखने की बात करें तो रफ स्कैली पेप्यूल्स देखने को मिलेंगे, ठीक है, और क्या होंगे वो क्लस्टर में भी हो सकते हैं, कहीं भी स्किन सरफेस में, ठीक है। Diagnosis अगर करना है तो paring of warts will reveal thrombosed capillaries that appear like tiny black dots. तो अगर हम Diagnosis करेंगे तो पेयरिंग ऑफ वार्ड्स हमें कैसा दिखेगा कि जो कैपिलरीज हैं उनमें थ्रोम्बस फॉर्मेशन हो गया है, वो ब्लैक डॉट्स की तरह दिखेंगे, ठीक है। ट्रीटमेंट में हम क्या कर सकते हैं? लिक्विड नाइट्रोजन ट्रीटमेंट कर सकते हैं, टॉपिकल सैलिसाइक्लिक एसिड पेशेंट को हम दे सकते हैं, ऑइंटमेंट, ठीक है, ऑइंटमेंट दे सकते हैं सैलिसाइक्लिक एसिड का। टॉपिकल कैंथराडिन लगा सकते हैं पेशेंट को, ठीक है, एक ब्लिस्टरिंग एजेंट होता है वो हम दे सकते हैं, या other topical wart preparation anogenital warts भी ट्रीट कर सकते हैं, ठीक है, उन्हें देकर। Anogenital warts can be treated by painting with podophyllin. Podophyllin नाम की ड्रग होती है, वो हम लगा सकते हैं पेशेंट को, जो कि सिक्स आवर्स के बाद हमें वॉश कर देनी है, ठीक है, और उसके बाद टू टू थ्री वीक्स तक ये ट्रीटमेंट कंटिन्यू करना है। इम्यूनोथेरेपी दे सकते हैं अगर पेशेंट की इम्यूनिटी कम है, ठीक है, इम्यून मॉड्यूलेटर दे सकते हैं पेशेंट को, जो कि ट्रीटमेंट में स्पेशली जेनाइटल वार्ड्स में हेल्पफुल होते हैं। ये देखिए वार्ड्स फॉर्मेशन। फिर है आपका important herpes simplex. Herpes simplex की डेफिनेशन देखो, herpes simplex virus infection causing fibre sorry fever blisters.
जेनाइटल लीजन्स में होते हैं, अदर स्किन लीजन्स में हो सकते हैं, या often around mouth and buttocks में ये होते हैं। Etiology क्या है? हर्पीज वायरस है, ठीक है। माउथ स्किन में herpes virus first mouth skin में कॉज करेगा और herpes virus second genital lesions और स्किन में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। अपीयरेंस कैसा दिखेगा? Cluster of vesicles on erythematous base, clusters दिखेंगे वेसिकल्स के बहुत ग्रुप में। वेसिकल सुपरफिशियल होंगे, फ्रेजाइल रूप होगा, रिजल्टिंग इन इरोजन, जो कि इरोजन्स हो सकते हैं उनमें डैमेज हो सकता है। लीजन्स पेनफुल होंगे, ठीक है, बर्निंग होंगे, लेजन्स टेंड टू रीअकर, वो फिर से हो सकते हैं इन्फेक्शन होने के बाद, और दो से तीन वीक में ये रिजॉल्व हो जाते हैं। अगर वायरस रिमेन हो गया, अगर वायरस रिमेन हो गया तो ये इंपॉर्टेंट बात याद रखना, आपके ट्रेजेमाइनल नर्व के डैमेज करेगा और जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होगी, जिसकी वजह से स्ट्रेस, मेंस्ट्रुअल पीरियड्स में डिफरेंसेस, इलनेसेस, सन एक्सपोजर, ये सब भी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। Diagnosis करने के लिए हम टेंजैक टेस्ट कर सकते हैं। टेंजैक टेस्ट में हम स्क्रैपिंग स्किन लेंगे, उस वेसिकल एरिया के पास में स्टेन करेंगे, ठीक है, कौन सा स्टेन यूज करेंगे, राइट गिज्मा स्टेन यूज करेंगे, और मल्टी न्यूक्लिएटेड घोस्ट सेल्स हमको देखने को मिलेगी, ठीक है। ट्रीटमेंट अगर हम देखें तो ओरल एसाइक्लोवीर नाम की ड्रग दे सकते हैं, वेलसाइक्लोवीर ड्रग दे सकते हैं, फेमिसाइक्लोवीर ड्रग सकते हैं। ये एंटीवायरल ड्रग्स हैं सब शॉर्ट कोर्स के लिए, एक्टिव इन्फेक्शन है। और जिसके पास फ्रिक्वेंट रिकरेंस होता है तो उनको डेली सप्रेसिव थेरेपी देंगे इस मेडिसिन की, और टाइम भी जब जब अटैक होगा तब देंगे, ठीक है। फिर है वेरिसेला जूस्टर, ये भी इम्पॉर्टेंट है। Definition, viral infection causing chicken pox and shingles, ऐसे Viral infection जिससे चिकन पॉक्स या सिंगल्स हो जाते हैं। Etiology क्या है? वेरिसेला जूस्टर वायरस ही है, ठीक है। और प्राइमरी इन्फेक्शन चिकन पॉक्स की वजह से होगा, और चिकन पॉक्स हो जाने के बाद वायरस फिर से रिसाइड होगा और उसके बाद में वेरिसेला जूस्टर फॉर्म करेगा। तो अब ध्यान रखना है कि किसी को अगर एक बार चिकन पॉक्स हुआ है तो दोबारा उसे वेरिसेला जूस्टर होने के चांसेस हैं। चिकन पॉक्स अपीयरेंस कैसी दिखेगी? चिकन पॉक्स जब होगा तो प्रोडोम ऑफ फीवर, फीवर दिखेगा पेशेंट को, चिल्स देखने को मिलेगा, जॉइंट्स में पेन देखने को मिलेगा, मलेज होगा, ठीक है। इरप्शन होगा, इरेमेटस मैक्यूल्स देखने को मिलेंगे, पेप्यूल्स देखने मिलेंगे और वेसिकल्स बनना स्टार्ट हो जाएंगे। उसके बाद क्रस्ट और फिर शेड ऑफ हो जाएंगे। लेकिन उसके बाद में फिर सिंगल्स होगा तो पेनफुल बुला फॉर्म होंगे, एरिथमेटस बेस्ड डर्मेटोल डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है, पेशेंट को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। Diagnosis अगर करना है तो वही टेंजेक प्रिपरेशन, स्क्रैप करेंगे स्किन को, बेस ऑफ वेसिकल्स को स्टेन यूज करेंगे, राइट जिस्मा स्किन, एग्जामिन करेंगे for giant cells. Treatment oral acyclovir, valacyclovir और फेमिसाइक्लोवीर पेशेंट को हम देंगे। कुछ इस तरह से दिखते हैं वेरिसेला जूस्टर।
फिर है मोलस्कम कंटाजियम, Viral infection है, viral disorder treatment transmitted by contact. तो ये किसी भी तरह ऐसे पर्सन जिसको ऑलरेडी इन्फेक्शन हुआ है उसके कॉन्टैक्ट में आने से ये ट्रांसमिट होगा। पॉक्स वायरस की वजह से ये कॉज होता है, ठीक है। लेजन्स कैसे दिखेंगे? पिंक फ्लैश कलर पेप्यूल्स देखने को मिलेंगे सेंट्रल अम्बिलिकेशन एरिया पे, ठीक है। और ऑफन कहाँ मिलेंगे? यंग चिल्ड्रन के आर्म्स, लेग्स, एब्डोमेन, ठीक है। अगर कोई ऐसे बच्चे के कांटेक्ट में है जिसको मोलस्कम कंटाजियम हुआ हुआ है। समटाइम्स एडल्ट्स में मिलेगा, एडल्ट्स में लोअर एब्डोमिनल एरिया में मिलेगा। कब? After contact with sexual partner. Diagnosis करेंगे तो usually diagnose with clinical appearance, जो सिम्टम दिख रहे हैं उससे डायग्नोज कर सकते हैं या बायोप्सी कर सकते हैं, स्किन सैंपल सेंड कर सकते हैं डिटेक्ट करने के लिए। ट्रीटमेंट में हम लिक्विड नाइट्रोजन या क्यूरेटेज कर सकते हैं उनको रिमूव करने के लिए, और एप्लीकेशन ऑफ टॉपिकल टेंटिन्योन हम दे सकते हैं पेशेंट को क्रीम की तरह। ये होते हैं इंसेक्ट और अरेक्नॉइड बाइट्स, ठीक है, बाइट्स बाय इंसेक्ट्स और एरेक्नॉइड्स, ठीक है। Etiology क्या है? इंसेक्ट्स हो सकते हैं, सिक्स लेग इंसेक्ट्स हो सकते हैं जैसे mosquito, bees, fleas, fire ants, lice, इनसे हो सकते हैं। अरेक्नॉइड्स क्या होते हैं? एट लेग्स होते हैं जिनको, तो माइट्स और स्पाइडर्स होते हैं। Diagnosis दो ही चीज़ें, या तो हिस्ट्री कर लो, पेशेंट से पूछ लो, या फिर उसके हेयर को, नेल्स को ऑब्जर्व करके देख लो। अपीयरेंस कैसा मिलेगा आपको? टिपिकली एरिथमेटस पेप्यूल देखने को मिलेगा, ठीक है। लेजन्स भी हो सकते हैं, सिंगली हो सकते हैं, ग्रुप में हो सकते हैं, वेसिकल्स फॉर्म हो सकते हैं, हेमरेजिक बुला फॉर्म हो सकते हैं, ब्लीडिंग वाले बुला फॉर्म हो सकते हैं, लेजन्स हो सकते हैं एक्सटेंसिव, ठीक है। बाइट की होने की वजह से जैसे स्पाइडर हुआ तो अर्टिकेरिया हो सकता है पेशेंट को, बुला फॉर्म हो सकते हैं, नेक्रोसिस हो सकती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा अल्सर फॉर्म हो जाएगा। और वैरायटी ऑफ सिम्टम्स जैसे itching, stinging, burning, oedema, fluid accumulation, erythema, ये देखने को मिलेगा। पेशेंट को बहुत सीवियर एनाफाइलेक्टिक रिएक्शंस हो सकते हैं, ठीक है। और सिस्टमिक डिजीजेस भी कई बार बाइट्स की वजह से हो सकती हैं। क्लियर? तो ये सब डिटेल आपको इसमें दी हुई है। टिक बाइट का भी है, स्कॉर्पियन बाइट का भी है, तो ये आपको देखना है। ट्रीटमेंट के लिए हम क्या देख सकते हैं? ट्रीटमेंट के लिए बाइट्स में हम टॉपिकल कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स लगा सकते हैं पेशेंट को। परसिस्टेंट इची और एडिमा होगी तो ओरल एंटी हिस्टामिन्स दे सकते हैं पेशेंट को। सीवियर रिएक्शन हुआ, डिफिकल्टी ब्रीदिंग हुई तो मेडिकल इमरजेंसी रिक्वायर हो जाएगी, तो सबकुटेनियस एपिनेफ्रिन हम दे देंगे पेशेंट को, या फिर कॉर्टिकोस्टेरॉइड इंजेक्शन देंगे, या और लाइफ सपोर्ट मेजर्स ऑक्सीजन वगैरह पेशेंट को देंगे। एपिनेफ्रिन इमरजेंसी किट्स अवेलेबल रखेंगे हमेशा अगर कोई बी एलर्जी के साथ पेशेंट अवेलेबल है हॉस्पिटल में।
फिर है रॉकी माउंटेन स्पॉटेड फीवर, एक तरह का सीवियर रिकेटिसियल डिजीज़ है जो टिक बाइट से ट्रांसमिट होता है। कौन है Etiology में? रिकेट्सिया रिकेट्सी नाम की है जो अमेरिकन डॉग टिक होती है, उससे ट्रांसमिट होता है। अपीयरेंस कैसे दिखेगी? फीवर एंड चिल्स दिखेगा पहले, उसके बाद में चार दिन तक रिदमेटस होगा पेशेंट को, उसमें ब्लीडिंग और एदमा टाइप के दिखेंगे। मैक्यूलो पॉपुलर रैश, मैक्यूल और पेप्यूल की तरह रैश बनेंगे। कहाँ पे? रिस्ट, हैंड्स, एंकल्स स्प्रेड करे जाएँगे ट्रंक तक और अपर एक्सट्रीमिटीज़ तक। और इस तरह के टाइप ऑफ स्प्रेड से होने की वजह से रैश बहुत ज़्यादा नेक और ट्रंक और पेरिफेरल एरिया में ज़्यादा होंगे। पटाची फॉर्म हो सकते हैं, अपीयर हो सकते हैं, वेसिकल्स डिफ्यूज हो सकते हैं, एरिया गैंग्रीन फॉर्म हो सकते हैं, ठीक है, मतलब काफ़ी सीवियर कंडीशन बन सकती है। Diagnosis के लिए indirect immunofluorescence assay diagnosis method use कर सकते हैं। ट्रीटमेंट में हम टेट्रासाइक्लिन, टेट्रासाइक्लिन एनालॉग्स या क्लोरामोफ सॉरी क्लोरामफेनिकॉल यूज कर सकते हैं पेशेंट को। कुछ इस तरह से दिखेगा। अब है आपके parasitic infestations, पैरासाइट्स की वजह से। पैरासाइट्स क्या हैं? जैसे लाइस हो गई, जू हो गई। ब्लड सकिंग इंसेक्ट्स होते हैं जो इन्फेस्ट करते हैं हेयर बियरिंग एरियाज में, जो आपके हेड लाइस या प्यूबिक लाइस होते हैं, ठीक है। क्लोथ्स में भी दिख सकते हैं, बॉडी लाइस हो सकते हैं। Etiology Pediculus human capitis, head louse होते हैं, ये हेड में होंगे। पिथ्रस प्यूबिस, ये प्यूबिक लाउस है जो कि प्यूबिक रीजन में होते हैं। पेडिकुलस ह्यूमन कॉर्पोरिस, ये बॉडी लाउस होते हैं जो कि कपड़ों में हो सकते हैं। अपीयरेंस एरिथमेटस पंक्टा दिखने को मिलेगा, समटाइम्स सराउंडिंग एरिथमा, एरिथमा भी ब्लीडिंग देखने को मिलेगी साथ साथ वहाँ पे स्किन में minor bleeding. Bites can be pruritic, जो बाइट होगी वो कम से कम इची होगी और पेनफुल हो सकती है, ठीक है। और बहुत ज़्यादा लाइस भी हो सकते हैं और फ्यू लाइक्स भी हो सकते हैं वहाँ पे। ये देखिए कुछ इस तरह से होते हैं लाइस, ये प्यूबिक लाइस है और ये हेड लाइस है। Diagnosis, क्लिनिकल एग्जामिनेशन कर सकते हैं हम स्कैल्प का या क्लोथ का, ठीक है। जूम को सर्च करना है। स्कैल्प एग्जामिनेशन नेट्स हम यूज कर सकते हैं, ठीक है, कंफर्म करने के लिए Diagnosis. अब ट्रीटमेंट है, ट्रीटमेंट कैसे करेंगे? ट्रीटमेंट लाइस को एरेडिकेट कर सकते हैं, बहुत डिफिकल्ट होता है एरेडिकेट करना, तो हम for hair bearing areas infested with lice हम क्या करेंगे, पैरीमेथ्रिन शैम्पू यूज करेंगे, पैरीमेथ्रिन शैम्पू या पैरिथ्रिन शैम्पू यूज करेंगे, ठीक है। माइक्रोस्कोपिक सर्च कर सकते हैं, उन्हें देख सकते हैं, और शैम्पू हम विनेगर रिंस के साथ फाइन टूथ कॉम्बिंग कर सकते हैं, अच्छी सी कॉम्बिंग होगी जिसके फाइन टूथ होंगे उससे हम रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। स्किन ट्रीटमेंट अगर करना है बॉडी लाइस के लिए तो हम लिंडेन या परमेथ्रिन्स यूज करते हैं। क्लोथ्स ऑफ पेशेंट को उसको हम क्लीन कर सकते हैं, आयरन कर सकते हैं, और सल्फर पेट्रोलियम से अप्लाइड कर सकते हैं स्किन और स्कैल्प पे, जिससे कि ये लाइस डेड हो जाए।
स्कैबीज, स्कैबीज माइट्स भी ये भी एंथ्रोपोड्स होते हैं, लाइव होते हैं, ये lay eggs within the skin, और ये स्किन में हमारे एग्स अपने ले करते हैं और बाइट करते हैं। Etiology क्या है? सार्कोप्टिस स्कैबीज वेरिएशन होमोनिस, ठीक है, ये दो तरह के होते हैं। तो अपीयरेंस कैसी दिखेगी? स्कैली पेप्यूल्स दिखेंगे, एक्सो एक्सक्रोशियन आपको स्क्रैचिंग की वजह से देखने को मिलेगा, as well as tiny linear wavy burrows देखने को मिलेंगे। वार्म एरिया हो जाएगा बिटवीन फिंगर और टोज में, अम्बिलिकस में, वेस्ट लाइन में और पीनियल शाफ्ट में। Skin infection, skin infested with scabies extremely itchy, बहुत ज़्यादा इची होगा। Diagnosis हम करेंगे, एग्जामिन करेंगे पेप्यूल्स का, रीजन का, बोरोलाइंस का, ठीक है, या फिर माइट एग्स और माइट फेसेस का, माइट के एग्स का या उसके फीसेस का भी एग्जामिनेशन हम कर सकते हैं। ट्रीटमेंट में हम लिंडेन पैरामेथ्रिन अप्लाइड कर सकते हैं नेक डाउन करके, और ओवरनाइट छोड़ सकते हैं। सुबह उसे क्लीन कर देना है और एक हफ्ते के लिए प्रोसीजर पूरा करना है। मॉर्निंग आफ्टर ट्रीटमेंट हमें लेंडर सीट यूज करने हैं, बेड क्लोथ्स, टावल्स, ठीक है। एंटायर फैमिली को ट्रीट करना है अगर कंफर्म केसेस हैं। Sulphur four to ten percent petroleum और यूज कर सकते हैं स्किन को इन्फेस्टेड स्केबीज को दूर करने के लिए, ठीक है। Thank you.